ये पूरी पांच स्ट्रैटेजी आपको बता देगी कि यस, एक सक्सेसफुल यूट्यूबर 30 डेज में कैसे बन सकते हैं। और अगर आपने ये पांचों स्किल अपना लिए तो मैं गारंटी देके कह सकता हूं, जो मैंने आपको कहा कि 3 लाख रुपीस अ मंथ एक Student अर्न कर सकता है, ये प्रूफ हो जाएगा। दोस्तों, इस दुनिया में महान से महान लोगों ने हर बार यही बात कही है कि स्कूलिंग लाइफ और रियल वर्ल्ड की जो लाइफ होती है, जहां पे आप एक्चुअल में प्रैक्टिकल करते हैं, दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। स्कूल आपको सिर्फ और सिर्फ नॉलेज देती है, बट जो आप प्रैक्टिकली जब आप जाते हैं तब आपको समझ आता है कि रास्ता जो है वो सीधा तो जाना है, लेकिन आपको खुद डिसाइड करना है। जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि भाई आप घर के इस कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पे पहुंचिए, डेस्टिनी क्लियर है कि भाई मेरे को दूसरे कॉर्नर तक जाना है, लेकिन उस बीच में अगर चेयर आ गया तो आप क्या करेंगे? आपको डिसाइड करना है कि उस चेयर के ऊपर मैं चढ़ के उतरूं या फिर चेयर को साइड कर दूं या खुद मैं साइड से कट मार के निकल लूं, राइट। जाना मुझे डेस्टिनी पे है, ये क्लियर है। तो आपको खुद डिसाइड करना पड़ता है प्रैक्टिकल लाइफ में कि क्या करना है। और सेम वैसा ही आज मैं आपको बताऊंगा कि आप एक सक्सेसफुल यूट्यूबर अगर 30 डेज में प्लान के तहत प्रॉपर वे में सही तरीके से आगे बढ़ना चाहेंगे तो जरूर बन पाएंगे। एक Student, चाहे आपकी उम्र मान लीजिए 18 साल है, 19 साल है, 20 साल है, अगर आप सोचते हैं कि क्या मैं महीने के 3 लाख रुपए, 4 लाख रुपए यूट्यूब से अर्न कर सकता हूं, तो मैं गारंटी देके कह सकता हूं यस, क्योंकि लाखों इंटरनेट पे ऐसे एग्जाम्पल हैं जिन्होंने अर्निंग करी। आप जोस्टॉक उठा के देख लो यार, एक एक लड़का महीने के 50 लाख रुपए कह रहा है मैं कमा रहा हूं। जोस्टॉक जैसे प्लेटफॉर्म पे जहां पे वेरीफाइड करके सारी चीजें होती हैं, आप उसे कैसे झुठला सकते हो? आप हम जैसों को, जो मैं अपनी आंखों से देख चुका हूं, जाके क्रिएटर कैंप में जब मैं पहुंचता हूं, वो creators, you know they live your own life, हर चीजें एप्पल की होनी चाहिए, सारी चीजें वो जो जी रहे हैं, आप उसे कैसे झुठला सकते हो? तो एक क्रिएटर सिर्फ सोच का फर्क है कि मैं 20 की उम्र में, 19 की उम्र में क्या अर्न कर पाऊंगा। यस, आप डेफिनेटली 3 से 4 लाख रुपए इजीली अर्न कर सकते हो अगर आपने सही स्ट्रैटेजी अपनाई तो। तो इसीलिए डेस्टिनेशन सही तरीके से क्लियर होना चाहिए। रास्ता तो तय कर लेंगे, कुर्सी हटा लेंगे, साइड से निकल लेंगे या चढ़ के चले जाएंगे, अब जाना तो है ही अपने को, राइट। तो ये आज मैं समझाऊंगा। लेकिन होता क्या है, अगर आपको यूट्यूबर बनना है, अच्छा यूट्यूबर बनना है, किसकी वीडियो बनानी, अरे यार आजकल शॉर्ट्स बड़े चल रहे हैं, किसी की भी उठाई डाला और डाले जा रहे हैं, डाले जा रहे हैं, खाली समय बैठे हैं, पापा ने कंप्यूटर दिला दिया है, बस डाले जा रहे हैं शॉर्ट्स उठा के, एक आध शॉर्ट चल भी गए, मिलियन चल रहा है, मजा ही आ रहा है भाई, मजा आ रहा है। क्या फायदा उसका, क्या फायदा उसका? नहीं देखो, अरे क्रिकेट बड़ा चल रहा है, अरे क्रिकेट वीडियो बहुत वायरल होती है, क्रिकेट का भैया ESPN से उठा लिया, लाइक स्टार स्पोर्ट्स से उठा लिया, उठा उठा के डाले जा रहे हैं, कॉपीराइट क्लेम आ गया, एक डेढ़ महीने बाद चैनल बहुत अच्छा चल गया, अगले दिन चैनल डिलीट हो गया। अब उसके लिए हम जैसे कॉल कर रहे हैं घुमा घुमा के, अरे सर चैनल डिलीट हो गया मेरा, अरे सर ऐसा कैसा हो गया, फिर यूट्यूबर स्मॉल यूट्यूबर को सपोर्ट नहीं करता। अरे आप क्या कर रहे हैं, आप खुद को सपोर्ट कर रहे हैं क्या एक बार भी? एक ऐसा स्किल जो आपने खुद इंप्लीमेंट किया हो उसमें नहीं।
मेल में क्या लिखोगे? जब किसी का चैनल डिलीट होता है ना, वो गुस्से से भरा होता है कि मैंने खुद कंटेंट बनाया, खुद लिखा, खुद की मेरी सारी एडिटिंग थी, कंटेंट जाके फुटेज मैंने रिकॉर्ड किया, कमेंट्री मेरी खुद की थी। क्या लिखोगे आप उसमें? ESPN से कंटेंट निकाला? नहीं। तो ये सारी स्ट्रैटेजी मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा, यही मैं आपको सिखाना चाहता हूं। जो पांच स्ट्रैटेजी मैं आपके लिए सामने लेके आया हूं, ये पूरी पांच स्ट्रैटेजी आपको बता देगी कि यस, एक सक्सेसफुल यूट्यूबर 30 डेज में कैसे बन सकते हैं। और अगर आपने ये पांचों स्किल अपना लिए तो मैं गारंटी देके कह सकता हूं, जो मैंने आपको कहा कि 3 लाख रुपीज अ मंथ एक Student अर्न कर सकता है, ये प्रूफ हो जाएगा। तो सबसे पहला है कि राइट ऑडियंस चूज करना है अपने को, राइट ऑडियंस। देखिए, अब इसको डिटेल में समझाऊंगा क्योंकि ये वीडियो मैं चाहता हूं डिटेल में हम चलें। राइट ऑडियंस का मतलब पता है क्या होता है? निश से रिलेटेड होता है कि आपका निश किस चीज के ऊपर है। मान लीजिए एक बच्चा है जिसको लगता है कि नहीं यार मैं ना, आ, का, उसको कार का बड़ा शौक है, है ना, उस बच्चे को कार का बड़ा शौक है, एक्सपेंसिव कार का, कि भैया वो फरारी देख रहा है, पॉर्शे देख रहा है, है ना, ऐसी गाड़ियों का बड़ा शौक है उसको। अब उसने इस टाइप की वीडियो बनानी है। तो आप समझिए, सबसे पहले अपने को मेन चीज देखनी है, वो देखना है रिसोर्सेस, कि जो भी मैं काम करने जा रहा हूं उस रिलेटेड क्या मेरे पास रिसोर्सेज हैं नहीं। मान लीजिए आपने फ्लाइंग बीस्ट की पहले वीडियो देखी होगी, पहली पुरानी स्टार्टिंग की वीडियो, और वो क्या करते थे, हमेशा बैग लेके निकलते थे, एयरपोर्ट पहुंचते थे, फिर फ्लाइट पहुंचते थे। उन्हें एक लग्जरी लाइफ हो रही है जब आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तो। अब आपको भी लग रहा है कि मैं भी इस टाइप की वीडियो बनाऊंगा, तो हर बार आप एयरपोर्ट पे कितनी बार जाएंगे? शायद एक बार कहीं घूमने जा रहे थे, आपने फ्लाइट की टिकट ली तब चले गए, उसके बाद फिर वीडियो ही नहीं बन रही है, फिर आप छोड़ देते हैं, अरे यार यूट्यूब पे मजा नहीं आ रहा ग्रो करने। नहीं, तो सबसे पहले आपको निश डिसाइड करने से पहले आपको यह भी देखना होगा कि उसकी रिसोर्सेज क्या है। निश की डेफिनेशन अगर मैं बताऊं तो मान लीजिए आप एक टीचर हैं, राइट, आपको पढ़ाने का शौक है, आप पढ़ाना चाहते हैं नाइन टेंथ के बच्चों को, तो टेंथ के बच्चों का ऑडियंस साइज भी देखना पड़ेगा कि भाई अगर मैंने देख लिया कि भाई दसवीं के बच्चे पढ़ा रहा हूं और दसवीं में तो बहुत सारे बच्चे हैं, तो ज्यादा भीड़ भी बेकार है और कम लोग भी बेकार हैं, राइट। ये भी समझना है आपको कि निश कोई सा भी पकड़ लूंगा इंटरनेट पे लोग होंगे, ये भी गलत है। सो मेक श्योर जब भी आप निश चुने किसी भी टॉपिक पे वीडियो बनाते वक्त आपकी कंटेंट की स्ट्रेटेजी क्या है, क्या टॉपिक आप बनाना चाहते हैं। मोटिवेशनल वीडियो बनाना चाहते हैं, मोटिवेशन में भी निश आपको ढूंढना पड़ेगा कि मैं सिर्फ Student के लिए बनाना चाहता हूं, मैं उन लोगों के लिए काम करना चाहता हूं जो डिप्रेस्ड हैं अपनी लाइफ में, जो परेशान है अपनी लाइफ में, तो उनके लिए वीडियोस बनाना चाहता हूं। फिर उन्हीं से रिलेटेड आपको कंटेंट एक्सप्लोर करना पड़ेगा, ना कि फिर आप थोड़ा मोटिवेशन जॉयफुल ले आए स्टूडेंट्स के लिए डाल दें, नहीं, फिर लोग भटक जाएंगे वहां से। मोटिवेशनल कोट्स हो तो फिर एक निश के ऑडियंस के लिए हो। निश बहुत जरूरी है जिससे राइट पीपल आपको हमेशा फॉलो करते रहें, क्योंकि यूट्यूब पे एक बार किसी वीडियो को देख के ऑडियंस चले जाना ये कोई राइट स्ट्रैटेजी नहीं है। राइट स्ट्रैटेजी ये है कि आपकी उस वीडियो को देखने के बाद लोगों को मजा आ गया, वो कह रहे सर मजा ही आ गया, फिर आपकी तो बहुत सारी वीडियो देखी, जैसे मुझे सुनने को मिलता है।
मैं जब We Make Creator Mahatma ji पे वीडियो, कोई मुझे फोन करता, बोलता सर आपकी एक वीडियो ऐसी लाइक आ गई थी, फिर तो आपको सुनते सुनते सर इतना सुन लिया कि क्या बताएं आपके बारे में, है ना। तो ये बहुत जरूरी है कि आपकी एक बार एक व्यूअरशिप आए, वो उस वीडियो से आपकी हर वीडियो पे जाए। तो कैसे जाएगा? क्योंकि ये वीडियो अगर आपका डिप्रेशन वाला है तो ऑब्वियसली वो डिप्रेशन से बाहर होना चाहता है, एक वीडियो के बाद आपकी और वीडियो देखना चाहता है। सो ये राइट स्ट्रैटेजी है। सो मेक श्योर आप कंटेंट क्या बना रहे हैं, किस लैंग्वेज के ऊपर बना रहे हैं। मान लीजिए आपका दिल में आया कि मैं एक्सपेरिमेंट वीडियो बनाऊंगा और उसमें आवाज नहीं दूंगा, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं। अब आपने बनाया, उसकी ऑडियंस जो है वो साउथ में इंडिया में सबसे ज्यादा, और आप बैठे नॉर्थ वाले, आपको इंग्लिश की जीरो नहीं पता, हिंदी में अच्छा बोलते थे आप, क्या मतलब है? अगर आप नहीं भी बोलेंगे ना, फिर भी आप बना रहे हैं एक्सपेरिमेंट वीडियो। एक तो दिक्कत क्या होती है, हम एक्सपेरिमेंट में उतने एक्सपर्ट होते नहीं है स्टार्टिंग में। जैसे बहुत सारे लाइक चैनल्स हैं, यश का एक्सपेरिमेंट और भी मिस्टर इंडिया, ये जो चैनल्स हैं स्टार्टिंग में इतने एक्सपर्ट है नहीं, बट इनकी वीडियो साउथ में बहुत चल रही है। तो अपने को लैंग्वेज बैरियर भी देखना है कि अगर मेरी हिंदी की ऑडियंस है, अगर मैं नॉर्थ वालों के लिए वीडियो बना रहा हूं, अपना पूरा इधर पंजाब, हम मध्य प्रदेश, हरियाणा, बिहार, उत्तर प्रदेश चले जाओ, राजस्थान, इन वालों के लिए वीडियो बना रहा हूं, तो मैं बोलूंगा, क्योंकि इन जनता को हिंदी में सुनना बहुत पसंद है। देखते हैं मोदी जी जब आते हैं तो रिकॉर्ड टूट जाते हैं टीआरपी के टीवी पे, सुनना बहुत पसंद है। तो मेक श्योर कि लैंग्वेज देखिए कि भाई ऑडियंस क्या है मेरी, साथ में उसकी पॉपुलेशन कितनी है, जो भी निश पे मैं वीडियो बना रहा हूं। अब देखिए जो मैंने आपसे बात शेयर करी थी कार वाली, कि सबसे पहली चीज एक यूजर क्या कर रहा है, उसने देखा कि यार मैं ना लग्जरी कार के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, फिर उसने सोचा कि मैं लग्जरी यूज्ड कार के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। आपने देखा मार्केट में जाके लोग यूज्ड कार की वीडियोस बनाते हैं, तो लग्जरी कार की वीडियो बनाऊंगा। अब इसमें क्या ऑडियंस बहुत डिफाइन हो रही है। पहले लोग यूज्ड कार, यूज्ड कार वैसे भी लोग फिफ्टी परसेंट होंगे, फिर उसमें भी लग्जरी यूज्ड कार पांच परसेंट लोग होंगे। लेकिन उसकी स्ट्रैटेजी क्या थी कि मैं क्या करूंगा, जब मैं यूज्ड कार की वीडियो बनाऊंगा तो मुझे एक तो एडसेंस से रेवेन्यू आएगा, साथ में जो भी पर्सन मेरे थ्रू कोई लग्जरी कार खरीदेगा वहां से भी मुझे पैसे आएंगे। तो स्ट्रैटेजी वहां तक की होनी चाहिए। ये बहुत जरूरी है कि मैं अपनी ऑडियंस को कहां तक लेके जा रहा हूं। अरे भैया धंधा करना गलत नहीं है, गलत तरीके से करना गलत है, है ना। धंधे में आप पैसा कमाने आए हैं भाई इंटरनेट पे। आज मैं वीडियोस बना रहा हूं, मेरे कोर्सेज हैं, आप मेरे कोर्सेज लेते हैं, ज्वाइन करते हैं, भाई इसमें गलत क्या है? मैं पढ़ाता हूं, उसकी एक फीस लेता हूं, लेकिन अगर गलत तरीके से वो पैसा लिया, आप कोर्स दे नहीं रहे बच्चों को, गायब हो गए टीचर, उसको बहला फुसला दिया, वो गलत है। तो अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं किसी वे में, सही वे में, राइट स्ट्रेटजी बनाइए। हम आते ही किस लिए? नेम, फेम, पैसा, शोहरत, इसी के लिए तो आते हैं इंटरनेट पे। सो ये चीज बहुत जरूरी है। सो दिमाग में बिठा लीजिए कंटेंट, लैंग्वेज, पॉपुलेशन और रिसोर्सेज, ये चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है निश को चुनते वक्त। साथ में निश के ऊपर किस किस टाइप के निश है अगर आप कहोगे तो मैं प्रॉपर एक अगली ही वीडियो लेके आऊंगा कि टाइप्स ऑफ निश कितने हैं जिन पे आप जा सकते हैं। साथ में कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है यार। देखो होता क्या है, जब आप स्टार्टिंग में वीडियोस बनाते हो ना तो कंसिस्टेंट रहना बहुत जरूरी है। इसकी डेफिनेशन है क्या, थोड़ा वो भी समझ लेते हैं। साथ में लिख दिया विथ पेशेंस, भैया धैर्य रखना पड़ेगा यार। वीडियो डाली, दस ही व्यूज आ रहे हैं दो दिन में, बोला, यार, आज मैंने खुद ही क्लिक नहीं किया तो दस ही दे, ज़्यादा क्लिक कर देता हूँ तो पचास हो जाते हैं। है ना? तो पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है। अभी क्या है, थोड़ा समझते हैं। अब कंसिस्टेंसी है क्या? कंसिस्टेंसी का मतलब है सिंपल वर्ड में समझने को कि आपका कॉम्पिटिटर, फॉर एग्जाम्पल मैं We Make Creators पे वीडियो डालता हूं कि how to become a successful YouTuber, YouTube में आरपीएम क्या है, सीपीएम क्या है, है ना, एडसेंस को किस तरीके से लिंक करना है, मैं सारी चीजें We Make Creator YouTube channel पे सिखाता हूं। अब मुझे कितनी वीडियो डालनी चाहिए, डेली एक डालनी चाहिए, वीक में तीन डालनी चाहिए, कैसे? तो थोड़ा सा ना मार्केट को रिसर्च करिए। आप देखिए कि अगर मैं वैसी वीडियोस बनाना चाहता हूं डिजिटल मार्केटिंग रिलेटेड, तो बाकी के जो क्रिएटर्स हैं वो क्या डालते हैं। फिर आपने देखा कि यार ये क्रिएटर तो डेली वीडियो डाल रहे हैं, तो it means कि आपको डेली डालनी पड़ेगी वीडियोस। यानी कि आप एक टीचर हैं, आप मैथ्स पढ़ा रहे हैं और आपको लगता है कितनी वीडियो डालूं, इसके लिए सोचना नहीं है। आप देखिए कि आपके आजू बाजू जितने भी यूट्यूबर्स हैं सेम आपके निश के, वो कितनी वीडियो डालते हैं लाइक वीक में। अगर वो वीक के सात वीडियो डाल रहे हैं, यानी कि डेली एक वीडियो डालते हैं, तो आपकी कंसिस्टेंसी क्लियर है भैया कि आपको जाना है डेली वन वीडियो। आप कॉमेडी वीडियो डालते हैं, आपने भुवन बाम, आशीष चंचलानी, है ना, और भी दो तीन क्रिएटर्स को पकड़ लिया भाई जो लाइक लाइक वीडियोस बना रहे हैं। आपने देखा यार ये महीने में या अभी काफी पॉपुलर हो गया, बट एक एवरेज बेसिस पे ये वीक में जैसे अमित भड़ाना है, मंथ में ये तीन चार वीडियो लेके आते हैं। आप नए क्रिएटर्स हैं, आपको लगता है कि आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी तो वीक में एक वीडियो बनानी पड़ेगी। ये आपकी कंसिस्टेंसी। तो कंसिस्टेंसी है क्या, इसको अडॉप्ट करना बहुत आसान है कि आपके क्रिएटर्स कितनी वीडियोस बनाते हैं वीक में, मंथ में, ये आपको जज करना है। That's it. अगर आपने देख लिया तो भाई समझ आ गया कि भाई डेली बनानी। अच्छा, शुरू में क्या होगा कि शायद आप डेली एक वीडियो ना बना पाए, आप परेशान हो जाए कंटेंट लिखते लिखते। लेकिन मैं आपको कह सकता हूं कि अगर शुरू में आपके पांच घंटे लग रहे हैं तो आने वाले टाइम पे वो सिर्फ दो घंटे लगेंगे। तो पांच घंटे शुरू में देने पड़ेंगे आपको। भले मैं मानता हूं कि स्टार्टिंग के एक महीने आप डेली एक वीडियो ना बना पाए, आप वीक में सिर्फ चार बना पाए, तीन बना पाए, लेकिन टारगेट क्या होना चाहिए? टारगेट ये होना चाहिए कि मुझे मंथ में सात वीडियो बनानी है, क्योंकि डेली बनानी है मेरे को वीडियोस। तो ये आपका टारगेट होना चाहिए। सो मेक श्योर कंसिस्टेंसी तो बना के रखनी पड़ेगी, लेकिन कितना, जिंदगी भर के लिए नहीं, तीस दिन की स्ट्रैटेजी बनाओ, सिंपल थर्टी डेज की स्ट्रैटेजी कि अगर डेली वीडियो बनानी है तो थर्टी वीडियोस बनानी पड़ेंगी। ये नहीं कि आज सोचा और आज से ही चालू है। सोचो, समझो, काम करो। कहते हैं ना भैया, वो आपने स्टोरी सुनी होगी कि जब अमेरिका में फोर्ड जो जो गाड़ी थी, आपको पता है फोर्ड दुनिया की सबसे माइकल फोर्ड ने शायद कार बनाई थी और फोर्ड सबसे पहली गाड़ी हुआ करती थी। तो उन्होंने कहा कि भाई उनकी ना एक पाइप में बड़ी समस्या आ गई थी कि भाई यहाँ पे मारो तो यहाँ से निकल जाए, यहाँ मारो तो यहाँ से निकल जाए। उनको समझ ही नहीं आ रहा कि मारना कहाँ है, बहुत देर से परेशान थे। तो वहीं पे भैया उनका एक टेक्नीशियन बेचारा लगा पड़ा था अपने कामों में, बोला भाई तू कर सकता है? बोला हाँ सर मैं कर दूंगा। वो आया, उसने एक जगह मारा टक और ठीक हो गया। बोला अरे जबरदस्त हो गया, बहुत बढ़िया, क्लैप उसने, बहुत जबरदस्त बेटा, बहुत जबरदस्त। बोला सर मेरी फीस चाहिए मेरे को। बोला कितना? बोले सर टू थाउजेंड डॉलर। बोले है तेरी तो मंथली सैलरी है इतनी।
बोले, सर, आप लोग आठ घंटे से लगे थे, आप लोग नहीं कर पाए, लेकिन मुझे पता था कि राइट जगह कहाँ मारना है। तो उसने राइट जगह मारा और वो चीज़ निकल गई तो उसकी इसको वैल्यूएशन देनी पड़ी। तो सेम वही बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि आज सोचा, आज से ही नहीं लग गए, उसकी प्रिपरेशन करेंगे पहले। पंद्रह दिन बैठ के पहले पूरी प्रिपरेशन करेंगे। वीडियोस कैसे डालनी है, क्या इक्विपमेंट है, कैमरा कहाँ लगेगा, कैसे सेटअप होगा। पहली वीडियो मतलब हमने जीवन में आज तक वीडियो नहीं बनाई, कैमरा ऑन किया और वीडियो स्टार्ट कर दी और वही वीडियो कहते रहे थोड़ी खराब बन गई यार, लाइव करूँ कि ना करूँ, करूँ कि ना करूँ, अरे यार सर पहली वीडियो बनाई थी बेकार बन गई। अरे क्यों बता रहे हो दुनिया को? कैमरा ऑन करो, वीडियो बनाओ, पचास वीडियोस बनाओ, देखना पचासवीं वीडियो पहली वीडियो से पचास गुना बेटर होगी, मैं गारंटी देके कह सकता हूं। और वीडियो वो भी डिलीट कर दो और क्या नहीं बना और डालो, फिर लोग कहेंगे वाह यार सर में मजा आ गया यार, आप तो बड़ा कॉन्फिडेंस है यार, पहली वीडियो में इतना कॉन्फिडेंस, फिर आप चमकाओ सब करे <laughs> बचपन से ही थे यार हम लोग कैमरे पे ये वो <laughs> है ना, ऐसा दिखाओ, ये अपना मजा है इसका। तो ये चीज स्ट्रैटेजी बना के आपको तीस वीडियो बनानी पड़ेगी। साथ में इक्विपमेंट का इंप्रूवमेंट, जब आपको दिखे चैनल ग्रो कर रहा है, पैसे नहीं आ रहे कोई बात नहीं, व्यूज बढ़ रहे हैं, ग्रोथ हो रहा है, वहां पे इक्विपमेंट्स लेना स्टार्ट करो, चीजें खरीदो। पहले कैमरा लिया, Tripod ले लिया थोड़ा अच्छा, एक अच्छा माइक खरीद लिया, सारी चीजें ये इंप्रूवमेंट करना बहुत जरूरी है अपने चैनल पे। अब बात आ गई अर्निंग की कि भाई सर अर्निंग क्या है, इतना ज्यादा आपने समझा दिया, यूट्यूब ऐसा कर दिया, ऐसा बड़ा, सबसे बड़ा है क्या ये? <laughs> ऐसा सबसे बड़ा नहीं है, लेकिन ये मार्केटिंग कहते हैं ना, कमासुत पूत को हर कोई पूछता है। मतलब मेरे अपने जो देखा है अपने जीवन में कि भाई आपके पांच लड़के हैं, एक लड़का सबसे ज्यादा पैसे कमा रहा है, आप देखना घर में सबसे ज्यादा उसकी, उसकी बात सुनी जाएगी, उसके लिए मम्मी खाना ज़्यादा अच्छा रखेगी, अरे उसको कोई डांटे ना, उसको परेशान ना करे, क्योंकि वो ज़्यादा पैसे कमा रहा है। ये हकीकत है, ये, ये, ये कल्चर है भाई, ये कल्चर है। कंपनी में देख लो, मार्केटिंग वाले को सबसे ज़्यादा लोग पूछते हैं, हर जगह की ये रीत है। सो मेक श्योर कि जो अर्निंग वाला मॉडल है, यूट्यूबर क्या क्या किस तरीके से करते हैं। तो नंबर वन है एडसेंस। यूट्यूब आपको पैसे देता है, जैसा मैंने आपको बताया आपकी वीडियोस पे ऐड आते हैं, वहां से पैसे मिलेंगे। दूसरा है एफिलिएट, कोई प्रोडक्ट आपने एफिलिएट करना शुरू किया उस वीडियोस के थ्रू, कोई भी लोग खरीदेंगे तो आपको तीन से लेकर दस परसेंट, एक परसेंट, जितना भी डिपेंडिंग ऑन प्रोडक्ट, उसके रिकॉर्डिंग आपको कमीशन मिलेगा। साथ में स्पॉन्सरशिप, जो कि सबसे मेजर पोर्शन है, मतलब एडसेंस और एफिलिएट से कहीं ज्यादा रेवेन्यू आपको स्पॉन्सरशिप से मिल जाती है। लेकिन इसको एक सही तरीके से ब्रांड कैसे बनाना है यह आपको समझना पड़ेगा, नहीं तो किसी को एक लाख व्यूज पे पांच हजार रुपये मिलते हैं और किसी को एक लाख व्यूज पे पांच लाख रुपए मिलते हैं। तो ये आपको समझना है राइट स्ट्रैटेजी क्या है। उसके बाद कोर्सेज, अगर आप एजुकेशन फील्ड में हो, किसी ट्यूटोरियल फील्ड में हो, एकेडमिक में हो, है ना, स्किल रिलेटेड कोई वीडियोस बनाते हो, तो स्किल को आप स्केल कर सकते हो कोर्सेज में, जिससे आपके लोग पेड कोर्सेज खरीदें। और ये बहुत जरूरी है कि आप अपनी चीजों को मोनेटाइज करो। सो मेक श्योर कि स्पॉन्सरशिप और अपने कोर्सेज, खुद का प्रोडक्ट, स्पॉन्सरशिप में बहुत जरूरी है समझना कि अगर आपके दस हज़ार व्यूज आ रहे हैं, उससे आप अपने स्पॉन्सरशिप का रेट तीस से चालीस हज़ार रुपए रख सकते हो। कईयों को मिलता नहीं है, लेकिन सही तरीके से राइट स्ट्रैटेजी बना के कंटेंट पे सही वर्क करके आप डेफिनेटली स्पॉन्सरशिप से अच्छी रेवेन्यू कर सकते हो। और यही तरीका है दोस्त ग्रो करने का। I hope बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करना है नहीं करना है, तो मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आपको राइट वे में शुरू से लेकर एंड तक मेरे साथ जुड़ के सही से समझना है, सीखना है कि क्या है यूट्यूब, किस तरीके से मैं ग्रो कर पाऊंगा, कैसे निश चुनूंगा, कैसे मैं एसईओ कर पाऊंगा अपनी वीडियोस की, कैसे मैं ग्रो कर पाऊंगा और आगे चल के किस तरीके से मैं एक कहीं ना कहीं कोलैबोरेटिव काम कर पाऊंगा जिससे मैं लोगों से मिलूं, जहां मेरी स्पॉन्सरशिप की थोड़ी रेट बढ़े, मेरी एक ब्रांड वैल्यू बढ़े, चार लोग बोले यार फला महात्मा जी को जानते हो, हाँ यार बंदे को जानता हूँ यार, तो नाम लोग आपका जाने, क्या वो राइट स्ट्रैटेजी है। सारी चीजें मैंने ट्यूटोरियल के साथ सिखाया, ऐसा नहीं कि हवाबाजी बातें की और काम बन गया, नहीं, प्रैक्टिकल है सारा कि आप एडिटिंग कैसे करेंगे, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर मोबाइल के थ्रू और लैपटॉप के थ्रू हमने कंप्लीट सिखाया हुआ है, इसमें ट्यूटोरियल के साथ बैठ के पूरा सिखाया हुआ है। जिसमें लास्ट डे ऑफर है thirty first August last day है इसका, साढ़े पांच हजार का कोर्स सिर्फ तीन हजार में मिल रहा है, फोर्टी फाइव परसेंट ऑफ पे आप इजीली इसे एक्सेस कर सकते हैं। और इस वीडियो में अनाउंस कर दे रहा हूं कि आपको लाइफ टाइम मिलेगा, तो टेंशन फ्री, ये वाला पूरा लाइफ टाइम कर दे रहा हूं इस बार के लिए। और साथ में अगर आप चाहते हैं कि नहीं sir digital marketing, Instagram, website बनाना, फ्यूचर है, ये सारी चीजें फ्यूचर है। आपके आप सर्वे मार लो, लाइक आपके आसपास दस दुकान वालों से, किसी की वेबसाइट नहीं, और वेबसाइट वन पेज बनाना एक घंटे का खेल है, एक में लगा दी दो घंटे, बाकी सबका दस दस मिनट में वेबसाइट बन गई। ये चीजें आप क्रिएट कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हो डिजिटल मार्केटिंग कोर्स, जिसमें हम अभी ऑफर में वन ईयर की होस्टिंग भी दे रहे हैं, तेरह हजार का कोर्स सिर्फ साढ़े छह हजार में मिलेगा, फिफ्टी परसेंट ऑफ में, जिसमें साढ़े छह हजार में यूट्यूब भी आपको मिलेगा, and then motivational e books, twenty digital marketing e books, live classes, जो डाउट लाइव क्लासेस होती है, मतलब सारा कुछ आपको ऐप में मिलेगा। ऐप में सब कुछ सीखेंगे आप, एक बार इंटरनेट की जरूरत है, सारे कोर्सेज को आप डाउनलोड कर लेंगे फोन में, सब कुछ सीखेंगे। कोई डाउट हुआ फोन पे आप हमें सपोर्ट ले सकते हैं। साथ में जो डाउट क्लासेस होती हैं वो आपको लाइव सेशन जूम पे और हमारे ऐप पे भी मिलेगी। तो ये सारी चीजें आपको मिलती हैं एंड I hope आप इसको समझ पाए होंगे। तो कोई डाउट है कॉल कर सकते हैं आप, जो नंबर है, अगर समझ आ चुका है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सीधा आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।